हेलो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम लेसन टू Fundamental Operations के बारे में पढ़ेंगे, जैसे कि एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन और डिवीज़न। तो यहाँ पर हम सबसे पहले एक्सरसाइज में एडिशन के कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व कर कर देखते हैं। अब हम फर्स्ट क्वेश्चन के फर्स्ट एग्जाम्पल को करते हैं। जैसे कि इसमें यहाँ पर चार रोज़ में कुछ नंबर्स लिखे हुए हैं, इनको हमें ऐड करना है। तो सबसे पहले हम वंस के कॉलम को ऐड करते हैं। तो यहाँ पर five plus nine plus two plus five, तो नंबर क्या होगा? Twenty one. तो यहाँ पर हम वन लिखेंगे और टू को हम कैरी करेंगे। फिर नेक्स्ट लाइन में हम two plus seven plus seven plus seven plus seven, तो हमारा क्या नंबर आएगा? थर्टी। तो यहाँ पर हम जीरो लिखेंगे और थ्री को हम कैरी करेंगे। अब नेक्स्ट लाइन में जब हम सम करेंगे तो हमारा आंसर आएगा थर्टी फोर। फोर लिखकर थ्री कैरी हुआ, फिर three plus four plus eight plus five, यहाँ पर आएगा ट्वेंटी। तो यहाँ पर ज़ीरो और टू कैरी हो जाएगा। फिर two plus nine plus three plus three, तो नंबर क्या आएगा? सेवनटीन। यहाँ पर हम सेवन लिखेंगे और नेक्स्ट लाइन में वन ऐड करेंगे तो नंबर आ जाएगा फोर। तो इस तरह से four seven zero four zero one, ये हमारा एडिशन हो गया। तो इस तरह से हम बाकी के क्वेश्चंस को भी ऐड कर सकते हैं। अब हम क्वेश्चन नंबर टू की तरफ चलते हैं। यहाँ पर हमें कुछ डिजिट्स दी हुई हैं जो कि हॉरिजॉन्टली लिखी हुई हैं, रोज़ में लिखी हुई हैं, इनको हमें प्लस करना है। तो सबसे पहले हम वंस की प्लेस के नंबर्स को ऐड करते हैं, जैसे नाइन प्लस सेवन, तो नंबर क्या आएगा? सिक्सटीन। तो यहाँ पर हम सिक्स लिखेंगे, उसके बाद वन कैरी होगा तो one plus three four plus eight, four plus eight हो गया ट्वेल्व। तो यहाँ पर टू, फिर one carry, one plus five six, six plus six twelve, फिर टू, फिर one carry, one plus four five plus three eight और थ्री प्लस सेवन टेन। तो इस तरह से हमारा आंसर हो गया one zero eight two two six. इस तरह से हम बाकी के सम्स को भी सॉल्व कर सकते हैं। वंस के प्लेस के नंबर्स को ऐड करना है, उसके बाद हमें लेफ्ट साइड में चलते जाना है। अब हम क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ चलते हैं। यहाँ पर हमें कुछ सम्स दिए हुए हैं, इनमें कुछ ब्लैंक स्पेस हैं जिनको हमें फिल करना है। तो nine plus five fourteen, fourteen में हम सिक्स ऐड करेंगे तो हमारा नंबर हो जाएगा ट्वेंटी। तो ज़ीरो लिखा, टू कैरी हुआ।
अब हम यहाँ पर क्या ऐड करेंगे? सिक्स। टू में सिक्स ऐड करेंगे तो हमारा फिफ्टीन हो जाएगा, वन कैरी होगा और नेक्स्ट में यहाँ पर हम एट प्लस करेंगे। फिर नंबर यहाँ पे नाइनटीन आएगा, सम करके वन कैरी करेंगे तो nine plus six fifteen, fifteen plus three eighteen. तो यहाँ पर हम थ्री लिखेंगे एटीन में, फिर वन कैरी होगा और फिर हम इसमें टू प्लस करेंगे, two plus seven plus two, तो यहाँ पर twelve, one carry, six plus four ten और उसमें इलेवन लाने के लिए हमें वन और प्लस करना है। तो इस तरह से ब्लैंक स्पेस में हमारा फर्स्ट रो में नंबर आया five two eight three six, second row में आया one seven six eight four five and third row में आया four two three seven three six. इस तरह से हम बाकी के क्वेश्चंस को भी सॉल्व कर सकते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन फोर की तरफ चलते हैं। यहाँ पर हमें कुछ फिल इन द ब्लैंक्स दिए हुए हैं जिनको हमें फिल करना है एडिशन की प्रॉपर्टी यूज़ करके। तो फर्स्ट पार्ट की तरफ हम चलते हैं। तो जिसमें जब कभी किसी नंबर में हमें ज़ीरो ऐड करना होता है तो इसमें आंसर सेम रहता है। तो नंबर क्या आंसर में आएगा nine six three zero seven. Second part में जब हम ऑर्डर चेंज करते हैं, मान लीजिए हमें दो नंबर्स का सम करना है तो हम किसी नंबर को पहले लिखें और किसी नंबर को बाद में, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो यहाँ पर जो फिल इन द ब्लैंक्स है इसमें क्या नंबर आएगा six one three three seven. Okay, इस तरह से बाकी के क्वेश्चंस को भी हम सॉल्व कर सकते हैं। अब हम फिफ्थ क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहाँ पर फर्स्ट पार्ट में हमें twenty six lakh ninety one thousand eight hundred sixty one two को ऐड करना है eighty lakhs thirty nine thousand six hundred and ninety six. तो बच्चों जिस तरह से हमने ऊपर के क्वेश्चन में सम किया उसी तरह से इस सम को करते हैं। तो हमारा आंसर क्या आता है seven five five one three seven zero one. इस तरह से हम इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। डिजिट्स में पहले हम लिखेंगे twenty six lakh ninety one thousand eight hundred sixty one और उसके नीचे प्लेस वैल्यू को ध्यान में रखते हुए हम लिखेंगे next number eighty lakh thirty nine thousand six hundred ninety six. उसके बाद जब हम पहले वंस की प्लेस से ऐड करना स्टार्ट करते हैं और लेफ्ट साइड में चलते जाते हैं तो हमारा एडिशन करके ये आंसर आता है।
इसके बाद नेक्स्ट एक्सरसाइज में हम सब्ट्रैक्शन के कुछ एग्जाम्पल्स को सॉल्व करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट हम देखते हैं। यहाँ पर पहले हम वंस की डिजिट में से माइनस करेंगे तो क्या नंबर आएगा? Seven minus four three, five minus two three, four minus three one, nine minus five four और फोर माइनस वन थ्री। तो इस तरह से हम सब्ट्रैक्शन के क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। इसके बाद हम सेकंड पार्ट की तरफ चलते, सेकंड क्वेश्चन में चलते हैं। तो यहाँ पर हमें सिक्स टेंस में से फाइव वंस को सब्ट्रैक्ट करना है। सिक्स टेंस मतलब क्या नंबर होता है? सिक्सटी। अब हमें सिक्सटी में से फाइव माइनस करना है तो हमारा क्या आंसर आएगा? फिफ्टी फाइव। इस तरह से नेक्स्ट पार्ट और हम करके देखते हैं। यहाँ पर एट हंड्रेड में से हमें क्या माइनस करना है? टेन टेंस मतलब वन हंड्रेड। तो हमारा क्या नंबर आंसर आएगा? सेवन हंड्रेड। इस तरह से हम बाकी के पार्ट्स को भी सॉल्व कर सकते हैं। अब हम क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ चलते हैं। यहाँ पर हमें मिसिंग डिजिट्स को कंप्लीट करना है। जब हमें फर्स्ट पार्ट में हम देखते हैं, हमें नीचे की डिजिट्स लिखी हुई है कि जो सब्ट्रैक्ट करनी है और दोनों नंबर को सब्ट्रैक्ट करने के बाद जो आंसर आया है वो भी हमें पता है। तो हमें किस नंबर में से सब्ट्रैक्शन करना है, जब वो फाइंड करना होता है तो हम आंसर डिजिट्स में ये वाली डिजिट्स प्लस कर देंगे तो हमें ऊपर का आंसर मिल जाएगा, जो कि क्या है answer? One zero two one five seven. जब हम इन दोनों डिजिट्स को प्लस करेंगे तो हमें ऊपर की डिजिट्स आंसर मिल जाएगा। तो इस तरह से बच्चों हम इस वाले क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं, मिसिंग डिजिट्स जब हमें निकालनी होती है सब्ट्रैक्शन के केस में। अब हम कुछ फोर्थ क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इसके फर्स्ट पार्ट में यहाँ पर हमें सब्ट्रैक्शन करना है, तो वंस की प्लेस की डिजिट पहले माइनस करेंगे, जैसे सेवन में से सिक्स माइनस करेंगे तो आंसर वन और six minus six zero, five minus five zero zero, तो हमारा आंसर क्या आएगा? वन। इसी तरह से बी पार्ट में जब हम इसमें से वन माइनस करेंगे तो हमारा आंसर क्या आएगा? Two eight four eight zero five. Next question five का फर्स्ट पार्ट हम करते हैं, इनको सब्ट्रैक्ट करके आंसर फाइंड करना है। तो eight minus six two, six minus four two, seven minus three four, five minus one four, eight minus two six. इस तरह से हम इन क्वेश्चंस को सब्ट्रैक्ट करते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहाँ पर हमें नंबर नेम्स में डिजिट्स लिखी हुई है।
Forty eight thousand eight hundred twelve, forty eight thousand eight hundred twelve किसमें से माइनस करना है? Ninety four thousand six hundred eighty one, इसमें से ये नंबर माइनस करना है। तो हमारा आंसर क्या आएगा? एट। इसमें से जब हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमारा आंसर आएगा four five eight six nine. इस तरह से जब हम डिजिट्स के नीचे डिजिट्स लिखकर सॉल्व सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हम इस आंसर पर पहुंच जाएंगे। अब हम नेक्स्ट एक्सरसाइज 2.3 के करते हैं, जिसमें कि हम मल्टीप्लिकेशन के कुछ एग्जाम्पल्स करेंगे। पहले हम फर्स्ट क्वेश्चन के ए पार्ट को करते हैं। यहाँ पर हमें कुछ डिजिट्स दी हुई हैं जिनको हमें मल्टीप्लाई करना है। तो थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, वन कैरी, थ्री टू ज़ा सिक्स और वन सेवन, सिक्स थ्री ज़ा एटीन। नेक्स्ट में टू फोर ज़ा एट, टू टू ज़ा फोर और टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व। यहाँ पर हम पहला प्लेस ब्लैंक छोड़ते हैं, फिर हम इन दोनों को प्लस करते हैं तो क्या आएगा? Two eight plus seven fifteen, one carry, eight plus four twelve और वन थर्टीन, फोर वन, तो वन फोर थ्री फाइव टू, ये हमारा आंसर हो गया। तो इसी तरह से हम बाकी के एग्जाम्पल्स को भी कर सकते हैं। अब हम क्वेश्चन नंबर टू की तरफ चलते हैं। इसके फर्स्ट पार्ट में हमें क्या करना है, पहले हमें दो डिजिट्स को मल्टीप्लाई करना है और उनका जो आंसर आएगा उसको थर्ड डिजिट से मल्टीप्लाई करना है। तो यहाँ पे जब हम थर्टी वन और एटी वन को मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा आंसर आता है टू फाइव वन वन। इसको जब हम सिक्सटीन से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा क्या आंसर आता है, फोर ज़ीरो वन सेवन सिक्स। तो इस तरह से हम पहले कोई भी दो डिजिट्स को मल्टीप्लाई करके उनका जो प्रोडक्ट आता है उसको हम थर्ड डिजिट से मल्टीप्लाई करके आंसर फाइंड कर सकते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन थ्री की तरफ चलते हैं। यहाँ पर हमें कुछ मिसिंग प्लेसेस हैं उनको फिल करना है। तो सबसे पहले यहाँ पर सिक्स है तो उसके लिए हमको यहाँ पर भी सिक्स चाहिए। अब यहाँ पर सिक्स कब आएगा, जब सिक्स को सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, सिक्स सिक्स या थर्टी सिक्स होता है। तो थ्री कैरी है, सिक्स फाइव जा थर्टी प्लस थ्री थर्टी थ्री, तो फिर थ्री कैरी है तो सिक्स सेवन जा forty two plus three forty five.
इसके बाद हम सेकंड एट को सिक्स से मल्टीप्लाई करते हैं, ये डिजिट ऐसे ही छोड़ते हैं, एट सिक्स जा फोर्टी एट, फोर्टी एट में एट, फोर कैरी, एट फाइव जा forty plus four forty four, four carry, eight seven जा thirty six, fifty six, fifty six plus four sixty. अब इन दोनों को हम टोटल करेंगे, टेन, तो हमारा आंसर आ गया six five zero one six. इस तरह से हम बाकी के पार्ट्स को भी सॉल्व कर सकते हैं। अब हम इसके क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ चलते हैं। फर्स्ट पार्ट में हम ऑर्डर चेंज करना है तो यहाँ पर टू हंड्रेड लिखेंगे। सेकंड में हम यहाँ पर दूसरा नंबर कौन सा मिसिंग है, थ्री थ्री सिक्स। इस तरह से हम ऑर्डर्स चेंज करके इन questions fill in the blanks को सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव हम करते हैं। यहाँ पर हमें कुछ नंबर दिए हैं, इनको मल्टीप्लाई करके हमें उनका प्रोडक्ट लिखना है। तो जब हम सिक्स ट्वेंटी फाइव को थर्टी सिक्स से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा आंसर आता है two two five double zero. इस क्वेश्चन के बाकी पार्ट्स को भी हम इसी तरह सॉल्व कर सकते हैं। अब हम नेक्स्ट एक्सरसाइज टू पॉइंट फोर का फर्स्ट क्वेश्चन करते हैं, जिसमें हम डिवीज़न के बारे में सीखेंगे। Nine eight seven one six eight को हम सिक्स सेवेंटी एट से जब divide करते हैं तो हमारा आंसर आता है वन फोर फाइव सिक्स। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टू को हम जब divide करते हैं, यहाँ पर हमें क्वोशेंट और रिमाइंडर बताना है। तो जब हम क्वोशेंट मतलब जो ऊपर divide करके आता है तो वो आएगा इसमें टू नाइन्टी थ्री और रिमाइंडर आएगा टेन। इस तरह से हम इन क्वेश्चन को सिंपल divide कर सकते हैं। अब हम क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ चलते हैं। यहाँ पर कुछ फिल इन द ब्लैंक्स को हमें फिल करना है। जब हम किसी नंबर को वन से divide करते हैं तो हमारा आंसर वही नंबर आता है जिसको हम divide कर रहे हैं। तो यहाँ पर थ्री नाइन नाइन टू को हम वन से divide करेंगे तो हमारा आंसर थ्री नाइन नाइन टू ही आएगा। और जब इसके बी पार्ट में जैसे हम देख रहे हैं किसी नंबर को उसी नंबर से divide करते हैं तो हमारा आंसर आता है वन। इसके बाद हम क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ चलते हैं। यहाँ पर हमें कुछ डिविजन्स दिए हुए हैं जिनमें कुछ मिसिंग नंबर्स हैं। तो जब हम उनको divide करेंगे तो हम उन्हें को फिल करेंगे। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, यहाँ पर हम किस क्या नंबर लिखेंगे वन लाने के लिए एट।
अब यहाँ पर एट कब आएगा? जब यहाँ सेवेंटी टू है तो ट्वेंटी फोर को हम किससे मल्टीप्लाई करें कि सेवेंटी टू आए, तो यहाँ पर हम थ्री लिखेंगे। उसके बाद जब इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो यहाँ पर फोर माइनस टू टू आएगा, वन ट्वेंटी एट। जब हम ट्वेंटी फोर को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आंसर आएगा वन ट्वेंटी। फिर हम इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमारा यहाँ पे आएगा एटी एट। फिर ट्वेंटी फोर थ्रीज़ा हम करते हैं तो यहाँ पर आता है सेवेंटी टू और इनको माइनस करेंगे तो आंसर आएगा सिक्सटीन। तो ये रिमाइंडर हो गया सिक्सटीन और क्वेश्चन हो गया थ्री फिफ्टी थ्री। इसी तरह से हम बाकी के पार्ट्स में भी फिल इन द ब्लैंक्स को फिल कर सकते हैं। अब हम इसके लास्ट क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ चलते हैं। यहाँ पर कुछ डिजिट्स का डिवीज़न लिखा हुआ है जिनको divide करके हमें क्वोशेंट और रिमाइंडर लिखना है। तो जब हम थ्री एट सेवन फोर को हंड्रेड से divide करते हैं तो हमारा क्वोशेंट आता है थर्टी एट और रिमाइंडर आता है सेवेंटी फोर। जो अगर हम टेन से divide कर रहे हैं तो लास्ट का नंबर रिमाइंडर होगा सिक्स और क्वोशेंट हो जाएगा फिफ्टीन। तो इस तरह से बच्चों हम क्वोशेंट और रिमाइंडर लिख सकते हैं इन क्वेश्चंस के और बाकी पार्ट्स को भी इन्हीं की तरह सॉल्व कर सकते हैं।